ढाबे का स्वाद अब आप घर पे ले आइए इस रेसिपी के साथ। आज हम घर पर ही बनाएंगे लहसुनी palak paneer. बहुत ही आसान रेसिपी है, इसलिए video को अंत तक देखिए, सारे स्टेप्स फॉलो कीजिए। लहसुनी palak paneer बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक गड्डी पालक ले ली है। इसका जो नीचे वाला हिस्सा होता है ना स्टेम का, वो निकाल दिया है। अब जैसे कि आपको भी पता है, लीफी वेजिटेबल्स में बहुत सारी मिट्टी होती है, इसीलिए पहले तो एक से दो बार पानी से अच्छे से धो लीजिए इसे। ऐसा करने से इसकी सारी गंदगी निकल जाएगी। जब तक मैं इसे वॉश कर रही थी एक से दो बार, उतने देर में मैंने पानी चढ़ा दिया है यहाँ पे गैस के ऊपर, और जैसे ही वो बॉईल हो जाए ना, उसमें आप पालक डाल दीजिए ब्लांच करने के लिए। इसे हमें ज़्यादा देर नहीं पकाना है पानी में, बस एक मिनट के लिए रख दीजिए बॉइलिंग वाटर में, और उसके बाद इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे ठंडे पानी के अंदर। तो यहाँ पे देखिए एक मिनट हो चुका है और स्पैचुला की मदद से इसका जो पालक है वो निकाल लीजिए और उसे डाल दीजिए एकदम आइस कोल्ड पानी में। अगर आप बहुत जल्दबाजी में हैं, इतना टाइम नहीं है आपके पास, तो पालक पहले से ही आप ब्लांच करके इसकी प्यूरी बना के रख सकते हैं फ्रिज के अंदर। आराम से ये एक हफ़्ता रह जाएगा और ख़राब भी नहीं होगा। अब प्यूरी बनाते वक्त हमें इसके अंदर पानी डालने की ज़रा भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ब्लांच करते वक्त थोड़ा सा पानी है इसमें, आराम से प्यूरी बन जाएगा उसका। स्टोर करने के लिए आप चाहे तो एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में। वहीं दूसरी ओर कढ़ाई में मैंने दो से तीन बड़े चम्मच तेल गरम कर दिया है। इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, और जैसे ही जीरा चटक जाए इसमें डालिए तेज पत्ता, दालचीनी। फिर इसमें डालिए ढेर सारा कटा हुआ लहसुन, क्योंकि ये लहसुनी palak paneer है तो लहसुन तो ज़्यादा जाएगा ही। उसके बाद जैसे ही ये जो लहसुन है हल्के हल्के से ब्राउन होने लगे ना, इसमें हम डाल देंगे कटे हुए प्याज और बारीक कटा हुआ हरी मिर्च। दो मिनट के लिए इसे भून लीजिए और इसमें एक टमाटर डाल दीजिए चॉप करके। साथ ही थोड़े से मसाले जाएंगे जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। गैस का फ्लेम यहाँ पे मैंने लो टू मीडियम ही रखा है। हमारे जो टमाटर है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए, इसलिए थोड़ा सा इसमें मैंने नमक डाल दिया है और साथ ही डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। अब मीडियम फ्लेम पर इस मसाले को मैं तीन मिनट के लिए भून लूँगी, जब तक इसमें से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। और हमारा टमाटर भी अच्छे से यहाँ पे सॉफ्ट हो गया है। जो प्यूरी बनाई थी ना हमने पालक की, वो डाल दीजिए और फिर आधा कप के जितना पानी ग्राइंडर जार में डाल दीजिए, ताकि जितना भी उसमें चिपका है ना वो सारा इसमें आ जाए। नमक ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार और अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। दो मिनट के लिए आप पका लीजिए इसे और फिर हम इसमें 200 ग्राम के आसपास पनीर डाल देंगे क्यूब्स में कटे हुए। आप चाहे तो पनीर को अलग से फ्राई करके भी ऐड कर सकते हैं।
एक से दो मिनट फिर से इसे पका लीजिए ताकि जो पनीर है उसमें अच्छे से कोट हो जाए हमारा पालक का मसाला। और फिर ऊपर से डालेंगे फ्रेश क्रीम। आप चाहे तो घर की जमी हुई मलाई ले लीजिए या फिर बाज़ार से जो फ्रेश क्रीम का पैकेट आता है ना, वो भी चल जाएगा। अब लहसुनी पालक को और ज़्यादा tasty बनाने के लिए इसमें एक तड़का बनाएँगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे घी ले लिया है, थोड़े से कटे हुए लहसुन डालेंगे फिर से, लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च और चुटकी भर हींग। ये तड़का बिल्कुल ऑप्शनल है, बट इससे जो टेस्ट है ना वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल तक पहुँच जाता है, इसलिए इसे ज़रूर डालिएगा। यहाँ पे हमारा एकदम tasty लहसुनी palak paneer तैयार।
matar paneer तो हम सभी बना लेते हैं घर पे, पर प्रॉब्लम कब आती है? जब आपकी सब्ज़ी को रेस्टोरेंट या ढाबे के साथ कंपेयर किया जाता है। जब आप मेरी तरह से ये सब्ज़ी बनाएँगे ना तो रेस्टोरेंट ढाबे के टेस्ट को तो सभी भूल जाएँगे, सिर्फ इसे याद रखेंगे। video को अंत तक देखिए, रेसिपी अच्छी लगे तो Like Share Subscribe कर दीजिए। matar paneer बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच के जितना ऑयल गरम कर दिया है। इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, दो तेज पत्ता और कुछ सेकंड्स के लिए इसे भून लेंगे। इतनी देर में जो जीरा है ना वो भी चटक गया है। अब इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आप बाज़ार का अदरक लहसुन का पेस्ट यूज़ कर रहे हैं ना तो कढ़ाई को ढक ज़रूर दीजिएगा, वरना बहुत छींटें उड़ेंगी। और घर का यूज़ कर रहे हैं तो उसकी ज़रा भी ज़रूरत नहीं है। अदरक लहसुन को भून लिया है कुछ देर के लिए और इसमें डालेंगे प्याज बारीक कटा हुआ और हरी मिर्च। मीडियम फ्लेम पर हम इसे भून लेंगे जब तक कि हमारा जो प्याज है ना वो हल्का सा ब्राउन नहीं हो जाता, बिल्कुल इस तरीके से। नॉर्मली जब हम दूसरी सब्जियाँ बनाते हैं ना तो पहले टमाटर डालते हैं, उसे भूनते हैं मसाले के साथ और फिर मटर या पनीर डालते हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे पहले हम टमाटर नहीं ऐड करेंगे, उसकी जगह मैंने डाल दिया है मटर एक कप। तेल में मटर को कुछ देर भून लीजिए लगभग एक मिनट के लिए और फिर इसमें दो टमाटर डाल दीजिए चॉप किया हुआ। आप चाहे तो इसकी जगह टमाटो प्यूरी भी डाल सकते हैं। बस इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब बारी आती है कुछ बेसिक से मसालों की, जैसे कि हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर। अब इन मसालों को हम कुछ देर के लिए भून लेंगे जब तक कि हमारा जो टमाटर है वो सॉफ्ट नहीं हो जाता। तो इसके लिए मैं कढ़ाई को ढक दूंगी और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे पका लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। यहाँ पे तीन से चार मिनट हो चुका है और हमारा जो टमाटर है ना वो भी सॉफ्ट हो गए हैं। देखिए इसमें से ऑयल भी रिलीज़ होने लग गया है।
अब बारी आती है इसमें पानी ऐड करने की, लेकिन इसमें ध्यान दीजिएगा, आप इसमें गर्म पानी डालिएगा, ठंडा पानी नहीं। ठंडा पानी डालेंगे तो टेस्ट में थोड़ा सा फ़र्क आ सकता है, इसलिए गर्म पानी यूज़ कीजिए। फिर डालिए नमक स्वाद अनुसार। अब फिर से इसे ढककर दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लीजिए। देखिए ऑयल किस तरीके से रिलीज़ हो गया है। अब यहाँ पे एक टीस्पून जितना कसूरी मेथी लिया है, हाथों से क्रश करके इसमें डाल दीजिए। साथ में डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया, आधा चम्मच के जितना गरम मसाला पाउडर। 200 ग्राम पनीर को क्यूब्स में कट करके ऐड कर लिया है। अब बस ढककर इसे दो मिनट पका लीजिए और हमारा tasty सा matar paneer बनकर रेडी है। आप चाहे तो इसे रोटी, फुल्का, राइस, चपाती किसी के साथ भी सर्व कीजिए, बहुत बढ़िया लगता है। और ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में बताना भूलिएगा नहीं कि रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching, bye.